यह कहानी है मेरे कम उम्र शौहर की। चलो तो शुरू करते हैं। जब मेरी शादी सानूल के साथ हुई तो इस वक्त इसकी उम्र सत्रह साल थी। मुझे तो अभी तक बच्चा ही लगता था और मैंने अपने घर वालों को भी काफ़ी दफ़ा समझाया कि मेरी इतनी ज़्यादा उम्र है, इस बच्चे के साथ मेरी शादी क्यों कर रहे हो, क्योंकि वो मेरे मामू का बेटा था और मेरी उम्मी की यही ख्वाहिश थी कि मेरी बेटी की शादी उसके साथ हो जाए। लेकिन मेरे घर वालों ने उम्र का ज़रा भी लिहाज नहीं किया और मेरी उम्र 25 साल थी, मैं फल जवान थी और मेरे ऊपर जवानी का फल अरूज था। लेकिन मैं यही दिल में सोच रही थी कि ये बच्चा पता नहीं मेरी सारी ख्वाहिशात पूरी भी कर पाएगा या नहीं। मैं ये नहीं जानती थी कि ये बच्चा नहीं बल्कि बड़ों से भी दो कदम आगे हैं। मेरे मामू के दो बेटे थे, एक बड़ा था और मेरी छोटे के साथ शादी होने जा रही थी। बड़े की शादी हो चुकी थी, उसके पास अल्लाह ने एक बेटा भी दिया था। खैर, मैंने घर वालों की ज़िद की वजह से सानूल को कबूल कर लिया और इस तरह मेरी उसके साथ शादी हो गई और आज मैं कमरे में सानूल का इंतज़ार कर रही हूँ। लेकिन सानूल रात बारह बजे अंदर दाखिल हुआ। मैंने कहा, इतनी ज़्यादा देर क्यों लगा दी? कहने लगा, क्योंकि क्या हुआ, मैं हर रोज़ इस वक्त ही सोता हूँ, चलो सो जाते हैं। मैं उसकी बात सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और अंदर से दुखी भी हुई कि ये कैसी बातें कर रहा है रहा है और मैं सोच रही थी कि मेरा शक सही निकला, ये तो अभी वाकई ही बच्चा है और मेरे घर वालों ने इस बच्चे के साथ मेरी शादी कर दी। अब क्या कर सकती थी, हम एक इज्जतदार फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं, इसीलिए अब उससे छुटकारा भी नहीं पा सकती थी। मजबूरी में उसी के साथ ज़िंदगी बसर करना थी। लेकिन मेरी उन ख्वाहिशात का क्या जो वो अभी तक पूरी ही नहीं कर सकता था। मैंने अपने बड़े दियोर को बताया, उसने कहा, भाभी अब टेंशन न लो, आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा, आप दोनों भी खूब इंजॉय करेंगे। मैंने कहा, कौन सी ऐसी इंजॉय जो मैं नहीं कर सकती, आप तो हर रोज़ इंजॉय करते हो। कहने लगा, टेंशन न लो, मैं कुछ करता हूँ। फिर इस तरह मजबूरी में मुझे बड़े दीवर से अपना काम करवाना पड़ा। और जब मेरे शोहर की उम्र बीस साल हुई तो उसे कुछ अक्ल आ गई, लेकिन इस वक्त बहुत कुछ हो चुका था। जब उसने अंजुवाए किया तो कहने लगा, ये क्या मैं देख रहा हूँ। मैंने कहा, मेरी उम्र ज़्यादा है इसीलिए ये मसले मसाइल बन रहे हैं। कहने लगा, चलें कोई बात नहीं, ज़िंदगी में ये हिसाब किताब तो होते रहते हैं। जी एओ प्यारे दोस्तों, आपको इस कहानी से आपको क्या सबक मिलता है कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।